नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कार्बन डेटिंग क्या है? विभिन्न वस्तुएँ जैसे पेड़ पौधे आदि जिस समय जीवित रहे होंगे उनका निश्चित काल क्या होगा, इस संबंध में मनुष्य सदैव से उत्सुक रहता आया है। इसी के परिणाम स्वरूप कार्बन डेटिंग की तकनीक का जन्म हुआ। प्राचीन पौधे और पशुओं के जीवाश्मों की निश्चित आयु और काल जानने के लिए कार्बन डेटिंग की तकनीक का उपयोग किया जाता है। कार्बन डेटिंग के लिए रेडियो कार्बन और carbon-14 डेटिंग नामों का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं यह किसी वस्तु की आयु का अनुमान लगाने में किस प्रकार सहायता करती है? सभी वस्तुओं की तरह कार्बन भी अणुओं से बना होता है। सभी कार्बन अणुओं में कुछ अणु ऐसे होते हैं जो दूसरों से इस अर्थ में भिन्न होते हैं कि वे रेडियो सक्रिय होते हैं और इसलिए वे अस्थायी होते हैं। इन अणुओं में तेरह से चौदह तक बहुत छोटे कण होते हैं, जबकि अधिकांश में बारह छोटे कण होते हैं। carbon-14 रेडियो सक्रिय होता है क्योंकि वह अस्थायी होता है और बहुत धीरे धीरे क्षीण होकर दूसरे तत्वों में बदलता है। इन अणुओं के विखंडन के बाद उसमें से न्यूक्लियर विकिरण फूटता है। सभी जीवों द्वारा वातावरण में कार्बन की ताज़ा पूर्ति की जाती है। इसके साथ ही जब वे सांस बाहर छोड़ते हैं और उसके साथ बहुत सी कार्बन वातावरण कार्बन वातावरण में छोड़ते हैं, लेकिन जब वे मरते हैं कुछ कार्बन उनके अंदर रह जाती है। अंदर रह जाने वाली कुछ कार्बन रेडियो सक्रिय होती हैं। इनमें से सभी प्रमुख carbon-14 है। उसके अंदर की यह carbon-14 नियमित गति से निरंतर क्षीण होती रहती है। अतः किसी वस्तु की आयु का पता उसमें मौजूद carbon-14 की मात्रा को नापकर किया जाता है। मौत कितने समय पूर्व हुई थी इसका हिसाब लगाकर उस वस्तु की आयु का अनुमान लगाते हैं। पुरातत्व विशेषज्ञ अपने द्वारा खोजी गई वस्तुओं की आयु निश्चित करते समय इसी विधि को अपनाते हैं। इस विधि का वर्णन निम्नलिखित है। किसी भी मात्रा में रेडियो सक्रिय पदार्थ के आधे अणुओं के क्षय होने में लगने वाला काल उस वस्तुओं का जीवन आधा जीवन कहा जाता है। उदाहरण के लिए जब एक पेड़ को काट दिया जाता है तो वह carbon-14 के अणुओं को ग्रहण करना छोड़ देता है। जब ताज़ा पेड़ का एक टुकड़ा लेकर उसे रेडी उसकी रेडियो सक्रियता मापी जाती है, उसकी तुलना अज्ञात समय के वृक्ष के टुकड़ी की रेडियो सक्रियता से की जाती है तो अज्ञात वृक्ष किसी काल में कटा हुआ या उसकी मृत्यु हुई इसका हिसाब लग जाता है। यह जानना रोचक होगा कि पहले चट्टानों की आयु पता लगाने के लिए वैज्ञानिक उसमें पाए जाने वाले यूरेनियम 238 के आधार पर करते थे। यूरेनियम 238 का आधा जीवन चार अरब पाँच सौ करोड़ वर्षों का होता है। इसका अर्थ हुआ कि इतने वर्षों में परीक्षा की जाने वाली वस्तु की मात्रा आधी रह जाएगी। उन चट्टानों या पत्थरों की आयु जिन्हें यूरेनियम 238 होता है सीधे रूप से निश्चित की जा सकती है, लेकिन अब इसके स्थान पर carbon-14 विधि का प्रयोग किया जा रहा है। प्राचीन हड्डियाँ, लकड़ियाँ, पुराने कपड़ों की आयु का पता इसी विधि से लगाया जाता है। धन्यवाद दोस्तों।